हेलो फ्रेंड्स एन वेलकम तो थे एक्जाम्स मेट सिंपल इन वी आ बाक अगें विद दे हिंदू कॉंप्लीट निउस्पेपर अनालिसिस फर थर्ड अफ में 2021 तो तीन माई 2021 का दे हिंदू निउस्पेपर अनालिसिस शुरू करते हैं शुरू करने से पहले अगर आपको लगता है कि आपका करेंट फिर्स वीक है फॉर दिस एर्स करेंट फिर्स एक्जामिनेशन या फिर अगले साल के लिए भी अप्तियारी कर रहे हैं तो यह जॉइन आर यूपेसी प्रिलिम्स रिवीजन सिरीज इसमें साल भर का करेंट अफ प्रिविशन इन कमेंट सेक्षिन बिलो स्टार्ट करते हैं पहले आज के सवालों के साथ जिनके जवाब आपको देने हैं पहला सवाल है ग्लोबल इवी आउटलूक 2021 रिपोर्ट इस पब्लिश्ट वाइव फॉलिए और्गनाइजेशन जो ग्लोबल इवी आउटलूक रि later सवाल हमें अई इस बीलोब्लिश्ट करते हैं दूसरा सवाल है य стिवेल इयु थाटिय ह這種 थाट्योंट रिवी आईच्जें स्ती ओ क्रिषिन अपीशन फीड ट्रिवश्ट इस फूर्ट इस रिच्टरविए ट्रिवी आच्राय प्रोस्ट्य। कौन से स्टेटमेंट आपको उताना सही है one only, one and two only, one and three only, one and three only, one, two and three only, question number three is ecological succession is generally characterized by, ecological succession के characteristics क्या होते हैं, first statement है increased productivity, second है decreased niche development, third है increased complexity of food webs, तो आपको उताना है इन में से क्या-क्या होते हैं characteristics ecological succession के, फिर से सुनली जा option, increased productivity, decreased niche development, increased complexity of food webs, options है one and two, one and three, two and three, one, two and three, these are the three questions for you today, please do try to answer these questions in the comment section below, मैं अभी news बताने के बाद आपको इसका answer बता दूँगा, अब move करते हैं, आज के news items के through, जो के हमने various websites, अलग-अलग websites, अलग-अलग important जगों से लिए हैं, हो सकता है यह the Hindu में ना भी हो, लेकिन यह important है from your exam point of view, तो मैंने बहुत सारे sources, मैं खुछ जैसे जो भी read करता हूँ, मैं वहां से यह news आपको बता रहा हूँ, सबसे पहली बा होते हैं, जो सब atomic particles होते हैं, जैसे अगर हम एक particular group की properties वाले को अगर हम matter कह रहे हैं, for example, suppose we are calling this matter, having one particular group of properties, for example, electrons have particular group of properties, इसकी जो बिल्कुल opposite properties रखने वाला group होगा, उसको हम antimatter कहेंगे, उसका antimatter कहेंगे, मला आपकी दोनों को जोड़ होएंगे, तो neutrality हमको मिलेगी, तो antimatter counterpart using electron के होता है, वह positron कहलेता है, अब यह research कहाँ होगी, ही research कि है, Raman Research Institute, Raman Research Institute जो कि बैंगलूरू में है, याद रखेगा Raman Research Institute जो कहां पर है, बैंगलूरू में है, उसने ये antimatter counterpart electronics का जो है, बताया कि यह positron होता है, इसको बोलते है positron process phenomena, this phenomenaüzel us positron access phenomena, they have resolved the mystery of antimatter counterpart of electron call पॉजित्रों एक्सेस फिनॉमिना अब आर आराई क्या है बता जाता हूं रमन रिसर्च इंस्टिटूट जो है वो क्या है इट्स ऑॉट नॉमस इंस्टिटूशन ऑफ डिपार्टमंट ऑफ साइंस इन टेक्नोलोजी के अंदर ओके ठीक है याद रखेगा ऑॉट नॉमस इं अगला जो इंपोर्टन नुज नियुस है यह बहुत इंपोर्टन आयाद रखेगा किर्गिस्तान तजकिस्तान बॉडर टेंशन किर्गिस्तान और तजकिस्तान की बीच में बॉडर डिस्प्यूट चल रहा है को अभी कुस दिनों पहले मैं आपको आपको अज़र्जान अर्मेन की की बीच का dispute बता थे जसमेने बात की थी नागोरनो कारवाग ऐच पैसी हमने बात की थी द्र ती लिख देता हूं घए कि याद रहे कि थी चलिव गया बीच की भिंच बीक चल Gör रहा है अब यह जह बूप्र ça रहा है किस रीजन के लिये तो वहाँ पेक रीजन है कोक्टास कोक्टास नाम का गाउं है कोक्टास विलेज कोक्टास दिस्प्यूट रीजन है वहां पे water supply facility बनी हुई है कोक्टास में water supply facility बनी है और वही जो है area disputed है between the two किर्गिस्तान तजिक्स्तान दोनों Central Asian countries हैं आप सब आपको पता होना चाहिए कि यह किर्गिस्तान और तजगिस्तान का रीजन आते हैं यह Central Asia का पार्ट के लाता है इसके साथ जुबेकिस्तान आपका और उधर साइड कजकिस्तान भी हो गया ठीकर नथी यह सारे उसमें आते हैं लेकिन यह Central Asia का पार्ट है और यह कोक्टास एन ये दोनो नाइंटीन इन्टी वन में इंडिपेंडेंट हुए जब आपका USSR का डिसियंटीग्रेशन हो जब डिसिंटीग्रेशन का कौन से किस कंट्री से डॉमिनेटेड है यह रशिया से डॉमिनेटेड और इसकी फाउंडेशन जो ही थी वो 1992 में हुई थी तो यह भी आप लोग लिख लिए कि कलेक्टिव सेक्यूरिटी ट्रीटी ऑर्गनाजेशन जो है वो कब बना था 1992 में बना था इसमें मेजर जो में लिख लीजे आर्मेनिया आर्मेनिया बेलारूस आर्मेनिया बेलारूस ठीक है हम किसकी बात कर रहें सी एस टी ओ याने की यह सेंट्रल कलेक्टिव सेक्यूरिटी ट्रीटी ऑर्गनाजेशन रुश्या डॉमिनेटेड ग्रूप है यह और 1992 में इसका फॉर्मेशन हुआ था ठीक है ना और 1992 में इसको कलेक्टिव सेक्यूरिटी ट्रीटी ऑर्गनाजेशन ट्रीटी बोला गया और 2002 में 2002 में इसका नाम कलेक्टिव सेक्यूरिटी ट्रीटी ऑर्गनाजेशन का किया गया तो बना 1992 में था बट यह जो नाम है CSTO यह 1990 यह 2002 में दिया गया ठीक है याद और 1992 में इसका formation है 1992 का formation है CSTO के member मैंने आपको बता है 6 members है जिसमें हमें एक बताया Armenia दूसरा बताया Belarus तीसरा है Kazakhstan चौता है किर्गिस्तान पाचमा है Russia और छटमा है शिक्स्त है तजिकिस्तान तो यह हमने देखा कि किर्गिस्तान और तजिकिस्तान दोनों ही collective security treaty organization के member है ठीक है न उसको याद रखेगा CSTO 6 members और दो observer कौन कौन से है अफगानिस्तान और सर्विया अफगानिस्तान और सर्विया दो member countries है दो observer countries है membership 6 members हो गई Armenia, Belarus, Kazakhstan, किर्गिस्तान रशिया और तजिकिस्तान इसको भी याद रखेगा अब 1991 मिन का independence मना को उता दिया तो यह कोक्टास रीजन के कारण जो इसका dispute इसको याद रखेगा तीसरी जो news हम discuss करेंगे 1st May 2021 को इंडिया celebrate किया 400th प्रकाश परव of गुरतेग बहादूर 400th प्रकाश परव गुरतेग बहादूर was celebrated on 1st of May 2021 he was the 9th सिख गुरू गुरतेग बहादूर जो थे वो 9th सिख गुरू थे born in Amritsar Punjab in 1621 1620 में उनका जन्म होगा तो 2021 में 4000 साल हो गए न and he was the youngest son of गुरू हरगोविन सिंग he wrote 115 hymns that were included in the Guru Granth Sahib इनके काम क्या क्या है he wrote 115 hymns that were included in Guru Granth Sahib and Guru Tegh Bahadur was executed on the orders of Aurangzeb Aurangzeb के order पे इनको execute किया गया था and Gurdwara Shis Ganj Sahib that marks the execution place of Guru Tegh Bahadur and Gurdwara Rakab Ganj Sahib that marks the cremation place of Guru Tegh Bahadur तो इन दोनों चीजों को आप याद रखेगा 9th सिख गुरू इनको याद रखेगा and 400th प्रकाष पर of Guru Tegh Bahadur was a liberator 115 hymns उनों ने लिखी है which were included in the Guru Granth Sahib तो इसको याद रखेगा चौथी जो न्यूज हम बताने वाले वो है Government of Germany recently announced that it is to return the artifact called the Benin Branches ठीक है याद रखेगा Benin Branches को return करने वाला है Germany return करने वाला है to Nigeria Germany is returning the Benin Branches to Nigeria तो अब सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि Benin Branches का नाम अगर कभी भी आएगा तो याद रखेगा Germany to Nigeria ये जा रहा है Nigerian artifact है जो कि Germany इसको लटा रहा है Benin Branches होते क्या है Benin Branches are the group of 1000 Metal Sculptures 1000 Metal Sculptures का group है 1000 Metal Sculptures का group है and these sculptures once decorated the Royal Palace of Kingdom of Benin जिसको करिंट नाइजीरिया हम बोलते है तो इस समय Kingdom of Benin उसको कहा जाता था currently जो नाइजीरिया वाला प्लेस है Kingdom of Benin कहा जाता था इसलिए उनको Benin Branches कहते थे ठीक है ना and these were looted during the British time तो जब Benin Expedition 1897 में तो कही आर्टिफर्क्स लूटे गए यहां से and now the German Government is returning these artifacts तो प्लीज मेक शूरे रिमेंबर दिस पार्ट Benin याद रखेगा नाइजीरिया करेंटली and Benin Branches कौन किसको रिटर्न करना है पार्ट आपको याद होना चाहिए so these were the important news items I hope you got clarity काफी अच्छी news items होना आपको था ही CSTO का ग्रूप बताए एक मैंने आपको है ना important deluxe grouping भी हमने देख ली उसको note कर लेना अपने notes में है ना कुछ भी ऐसा होता है तो revision series भी जैसे complete जरूर हमने कर दी अभी लेकिन अभी दो महीने एक्जाम नहीं होगा तो भी मैं daily कोशिश करूँगा कुछ नो कुछ आपको भेजता जाओ revision series के जो members उनको मैं कुछ नो कुछ भेजता जाओगा आपे group में ठीक है ना तो इसको याद रखेगा पहला स्टेटमेंट जिसका कहता है इसलिए दूसरा स्टेटमेंट भी गलाथ है क्यों क्योंकि इसमें लिखा है इसमेंट विखाए लिखाए जेटमेंट भी आपको याद रखना है तो प्लीज मेंट रिमेंबर दाइस अन उसमें फर्स्ट थर्ड आंसर होगा हर चीज बढ़ जाती है डिक्रीज कुछ नी होता है डिक्रीज नीच डिवलेप्पेंट नी होता see map में आपको बताने वाए यह पहले मैं आपको आपको आपारा बाइस फिर बतायता हूं तो इंपॉर्टन थिंग चले करके देखते हैं सबसे वहले उपर आपको दिख रहा हो को को डिजर दिख रहा है ना को डिजर जो है को हिमाचल प्रदेश में इसका पार्ट भी नंदा देवी तो यह इंपॉर्टन चीज है आपको यह भी में बता जाता हूं देखो 18 बाइस फिर रिजर्व है और अभ अपडेटेड नहीं लेकिन मैं आपको बताता हूं सबसे लेटेस यह थी चो पन्ना रिजर्व है पन्ना बाइसफेर रिजर्व है लेकिन अब इसको मैं और बाइसफेर का भी पार्ट है इसको याद रखेगा तो अपन बात कर रहे थे कौन-कौन से बाइस फिर इस इंडि इमाचल प्रदेश में है, उपर आपको देख रहा होगा, नन्दा देवी, ये देखो घुँत्राखन में देख रहा है, नन्दा देवी, चीख है न? तो पहले पन ये बल्टिन निप्ता देता है, फिर इसके बाद आपका कंचन जंगा आता है, कंचन जंगा जो की सिक्किम में है काफ़ important है जिक के इंदर कथा है यह भी आपका cellarm का इसका है टाइक न मनशन जंगा भी मन्स मनशन आपका असाम में है आदरक्रिका बाहिसफेर रिजर्फर मननस असाम में आता है दिहांग दिवांग आता है अरणाचल प्रदेश में और मानस के अलावा एक और असाम में आता है दिबुरुशाइखोवा आपका बाइसफेर रिजर्व जो की असाम में ही आता है दिबुरुशाइखोवा आपका असाम में ही आता है दिबुरुशाइखोवा आपका असाम म प्रग्राम का part है नो करेक ठीक है ना सुदर्बन और सिमलीपाल सुदर्बन वेस्ट बेंगोल में आता है सिमलीपाल उड़ीसा में आता है दोनों ही आपका man and biosphere का भी part है बास फेर रिजधा भी तो ये भी आप याद रखे हैं लास्ट में मैं आपको एक बार फिर से बता द प्रदेश और MPCG अचानक मार अमर कंटक्ट जो है यह MPCG बॉडर में है याद रखेगा पच्मधी बाइस फेर रिजर्व आपका इंपॉर्टेंट है सत्पुड़ा रेंजे महादेव हिल्स आता है वहां पर आता है आपका सत्पुड़ा में पच्मधी पच्मधी काफी इंपॉर्टेंट है काफी एक फेमस जगह है मदप्रदेश की वह बास फेर इंपॉर्टेंट है और मैंने बाइस फेर के अंदर इजक्वर में चेशाचल को है अध्युक्त फ्रदेश वाली रिजन में आता है और आपका बाइस फ्र रिजर्व ए ने लिगरी नीलिगरी अगर आप देखें तो नेलिगरी भी काफी इंपॉर्टन्ट है है यह तमिलनाडू केरला वाले बौडर रीजन में आता है ठेके कि अगस्थे माला, अगस्थे मालाई, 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 I hope you got clarity regarding them, एक एक करके मैं फिर से एक बार आपको बतायता हूँ, कोड़ डेजर्ट ही माचल प्रदेश में है, नंदा देवी उत्तराखंड में है, कंचन जंगा सिक्किम में है, दन मानस आपका असाम में आपको दिख रहा होगा, असाम में और दिब्रु शाइखोवा भी असाम में, अरुनाचल प्रदेश का है दिहांग दिबांग, ठीक है न, दिहांग दिबांग आपका अरुनाचल प्रदेश का है, नोक्रे का आपका मेघालिया का है, सुन्दर्बन आपका वेस्ट बेंगॉल का है, पच्मढई आपका मद्धप्रदेश में है पन्ना को रिसिंटली इंक्रूड किया गया है इन लिस्ट उफ यूनस्कों लेट बैनन बाइस्फेर प्रोग्रम ठेके न फिर आपका यहां पर गल्फ आफ कच्छ एक और गुजरात में रहेगा गल्फ आफ कच्छ जिसको बोलते गल्फ आफ कच्छ वो भी गुजरात में है पच्मढई आपका मैंने बता दिया अगस्थ मलाई नीचे मैं आपको बता दिया केरला तमिलाडू वाले पार्ट में आता है और यहां पर गल्फ आफ मननार वाला रीजिन मैं आपको बता दिया और इधर साइड ए ग्रेट नि निकोबार में ग्रेट निकोबार दिख रहा होगा आपको ग्रेट निकोबार दिख रहा है न वो भी आपका है ठीक है तो इसको याद रखेगा अब इसमें से मैन बैस्फिर वाले कौन कौन से है तो ग्रेट निकोबार आपको दिख रहा नीचे ग्रेट निकोबार गल्फ UNS को तो इसको भी आद रखेगा ठीक है ना इस आर अनदर इंपोर्टन पार्ट जो कि आपको याद रखने हैं तो I hope you got clarity regarding this map और इसमें एक और इंपोर्टन चीज और मैं आड़ कर देता हूं जैसे की एक कुछ इंपोर्टन रिजन वाले पार्ट है जैसे की cold desert के अंदर का आपका pin valley national park आता है अगस्थ मलाई ये question आया भी है मैंने पिछले साल भी पढ़ाया था तब भी ये question आया था जब मैंने पढ़ाया था अगस्थ मलाई के अंदर आपका नेयार नेवल वाई ए आर नेयार याद रखेगा नेयार पिपारा पिपारा नेयार पिपारा और शेंदुर्नी शेंदुर्ली वाई लाई लाई शेंदुर्नी ये वाला पार्ट जो है नेयार पिपारा शेंदुर्नी जो है वो अगस्थ मलाई के अंतर का आता है ठीक है ना इसको याद रखेगा and these are the important things from the today's map I hope you got clarity regarding the map of the exercise आगे move करते हैं देखते हैं और के important news item से इसको हम डिसक्स करना है so you can move with me, आज पूरा का पूरा जो महौल था वो political महौल है क्योंकि result आया है election का in the Tamil Nadu, Kerala, West Bengal, Assam, Puducheri ठीक है यहाँ पे result आया है election का and the most surprising results were of West Bengal काफी जाता वहाँ पे बात चल रही थी and I hope you but that is that is a very political thing we will not we are not going to discuss that जितने editorial आ जाएं आप देख लीजे मैं लाइन साब को दिखा लेता हूं mirror to the future of Tamil Nadu in India, political article, Bengal's mandate, trending point of national politics, political article, towards a new type of government, M.K.Stalin, Tamil Nadu के उपर है यह, political again, second decisive shift, India's emphatic victory in Assam, that is again a political article, we are not going to discuss any of the editorial today, आप भी छोड़ दीजे, बिल्कुल कोई ज़रत नहीं है, ऐसा question यूपे सी कभी नहीं पूचता है, अगर आपको मसालेदार थोड़ा पढ़ने मजा आता है तो आप ज़रू पढ़ सकते, but I don't prefer that during UPC preparation, है नहा, move करते है, don't discriminate in vaccination Supreme Court, Supreme Court ने कहा है Central Government को, you should not discriminate between people, different citizens of India, for example, you gave the vaccination to those who were above 45 years of age, but you are not able to provide the vaccination to those who are of the age group, 18 to 44, तो अब 18 to 44 के पास भी तो right to life है, under article 21, right to life and reverty तो उनके पास भी है, right to health उनके पास भी है, है ना, अब right to health, actually में article 21 क्या है, बहुत जादा wide article है, मलब Supreme Court क्या करता है, article 21 के अंदर का बहुत सारी चीज़े add करता जाता है, तो article 21 के अंदर का थी एक part है, right to health का भी एक पार्ट को दे दिया है, तो 18 to 24 वालों को भी देना चाहिए आपको vaccination है ना, so for that reason, the Supreme Court is saying that don't discriminate between different classes of citizens in India, है ना, and just, उन्होंने बोला कि तीन तारिक के पहले आप oxygen की supply भी पूरी करो, है ना, there is a deadline to them, and इसके लाव उनने का है कि आप vaccination का भी प्रबंध करो, जल्द से, जल्द, अगला ह merchandise export touch 30.21 billion dollar, तो merchandise, इंडिया का merchandise export है, 2021 April में, वो 197% ज्यादा था, पिछले साल के comparison में, ठीक है न, 197% ज्यादा था, merchandise की बात चल रही तो मैं आपको एक scheme की बारे मताता हूं, जो इंडिया में चलती है, merchandise export incentive scheme, M-E-I-S, M-E-S scheme मोलते है इसको, ठीक है न, ये foreign trade policy 2015 से 2020 के अंदर इसको release किया गया था, foreign trade policy 2015 to 2020 के बीच में, इसको release किया गया था, चेक है न, ये क्या करती है, merchandise export को promote करने के लिए incentives provide करती है, in the form of duty credit scripts, याद रखेगा duty credit scripts, ये लिखा हुआ न, duty credit scripts के form में, अब duty credit scripts का use कैसे क्या आता है, जब custom duty, या, जब कोई import क्या आता है, product, import करता है, custom duty अगर पे करना है, तो इसकी जगए, आप duty credit scripts के थ्रूज को pay करता है, आपको money नहीं देनी पड़ेगी, incentive के form में, आपको duty credit scripts मिले है, उनका आप use कर सकते है, in order to pay as custom duty, तो आपकी पैसे की budget होती है, तो इसमें काफी ज़्यादा आपको import में फायदा मिलेगा, जब import में आप raw materials सस्ता मिल जाएगा, तो आप export ज़्यादा करेंगे, तो आप export ज़्यादा करेंगे, that is the thing behind this MIS scheme, ये notify की गई थी, DG FTI दोरा याने कि Delta General of Foreign Trade दोरा, और implement किया गया है, Ministry of Commerce and Industry दोरा, तो Ministry of Commerce and Industry is the implementing ministry under this, and foreign trade policy 2015-2020 के इसको release किया गया था, ठीक है, इसको याद रखेगा, आगे मूफ करते हैं, देखते हैं, क्या important news items है, Myanmar rebel group squad for united fight against military junta, तो अब क्या है, कि यहाँ पे Myanmar का rebel group है, एक Myanmar का important rebel group है, जिसने भी कुछ Thailand से bordering region में कुछ, basically, basically, उन्होंने कुछ part cover भी किया हुआ है, Thailand के पास जो कुछ region है, तो ये rebel group का नाम क्या है, Karen rebel group, याद रखेगा, इसका ना करना चाहिए, K-A-R-E-N, Karen, Karen rebel group है, जो कि military junta के against लड़ रहा है, in order to get the democracy back in Myanmar, अब आप सब को पता है, कि military junta ने क्या किया था, कि national league for democracy, जो NLD की chief है, Aung San Suu की, उनको उन्होंने arrest कर लिया, और एक तरह से military coup कर लिया, और military coup करके, वहाँ पर, उन्होंने जितना भी democratic government elect किया गया था, उसको remove करके, खुद को power में establish कर लिया, this was the story show so far, now there is a rebel group, Karen rebel group, जो कि अब थोड़े थोड़े regions में, इनको हटा रहा है, जैसे कि military base उसने cover किया है, Karen rebel group में, एक military base जीता है, जो कि Thailand के साथ border बना रहा था, and वह यहाँ पर military base को उसने हटाया है, और यहाँ पर उन्होंने spring revolution की बात किया, that they are calling for a spring revolution, याद रखे, Karen rebel group is, wants a spring revolution, तो यह भी term, आप अपने notes में add कर लिजे, spring revolution for Myanmar, ठीक है न, US agrees to prisoner swap Iran state TV, अब यहाँ पर US agree कर गया है for the prisoner swap, 7 billion dollar की deal हो गई, जिसमें की 7 billion dollar USA देगा, और UK, Iran क्या करेगा, sorry, US and UK देंगे उनको 7 billion dollar, और Iran क्या करेगा, they will free the prisoners with western ties in Iran, they will free the prisoners with western ties in Iran, and they will get money in return, okay, SpaceX capsule brings astronauts back to the earth, SpaceX का crew dragon था, crew dragon capsule, उसने 4 astronauts को earth में वापस ला दिया है, और यहाँ, and this was the first night time ocean landing in more than 50 years, तो पहली night time ocean landing थी पिछले 50 सालों में, and this was done by SpaceX crew dragon capsule, याद रखे हैं, जो कि चार जो astronauts तुमको international space station से लेगर के वापस आ गया, ठीक है न, India receives aid from Taiwan, अब इंडिया ने ताइवान से मदद ली है, oxygen cylinder के form में, है न, and यह सारी चीज़े है, तो ताइवान और इंडिया पहली चीज़ता आपको मता दू कि फॉर्मल, फॉर्मल दिप्लोमाटिक रिलेशन में नहीं करते हैं, इंडिया और ताइवान डूनाट में फॉर्मल दिप्लोमाटिक रिलेशन, उसका reason क्या है, उसका reason है, one China policy, one China policy कहती है, that there is only one sovereign state under the name of China, there is only one sovereign state under the name of China, as opposed to the idea, अब क्या है, दो idea क्या है, एक तो People's Republic of China, जिसको हम China जानते हैं, और दूसरा Republic of China, जो कि ताइवान खुद को बोलता है, तो PRCN की People's Republic of China का यह कहना है, भाहिया देखो, केवल एक ही China है, दो चाइना नहीं है, only one sovereign state है, चाइना के रूप में, as opposed to the idea of two states, दो अलग-अलग states नहीं है, एक चाइना होता है, केवल एक चाइना है, ताइवान उसी का पार्ट है, तो आगे मूफ करते हैं, that is it for the day friends, I hope you liked our video, please do like, share and subscribe, keep loving us, keep sharing us, thank you and have a nice day.